Hello friends, welcome back to our YouTube channel Study Wire. Study Wire में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में हमारा लेक्चर नंबर फाइव, जो आपका वर्ग तीन के एग्ज़ाम के लिए पर्यावरण विषय के अंतर्गत आने वाले कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों से संबंधित होगा। और ये जो हम सारे वीडियोस अपलोड कर रहे हैं, आप लोगों के सिलेबस के अकॉर्डिंग ही वीडियो अपलोड हो रहे हैं। तो आज का जो हमारा वीडियो है वो है हमारे जो वर्ग तीन का सिलेबस है पर्यावरण का, उसमें है हमारे पेड़ पौधे एवं स्थानीय पेड़ पौधे। मतलब पेड़ पौधे से संबंधित जो भी प्रश्न वर्ग तीन के लिए इम्पोर्टेंट है, वो सारे के सारे प्रश्न यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएँगे। साथ ही साथ उन प्रश्नों से संबंधित संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों पर भी हम बात करने वाले हैं फ्रेंड्स। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने मित्रों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और साथ ही साथ आप लोग प्लीज़, आप लोगों ने अगर lecture number one, lecture number two, three और फोर अभी तक के अगर नहीं देखा है तो प्लीज़ आप पहले उन्हें देख लीजिए, क्योंकि ये सारे जो लेक्चर्स अपलोड हो रहे हैं वो आप लोगों के सिलेबस के अकॉर्डिंग ही हो रहे हैं और इन लेक्चर्स के थ्रू आप लोगों का सिलेबस जो है वो काफ़ी कुछ कवर हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम हमारे सेशन की ओर, ठीक है। तो हमारे सेशन का जो है आज का जो सेशन है वो है हमारा हमारे पेड़ पौधे एवं स्थानीय पेड़ पौधे से संबंधित, ठीक है। तो आज का सेशन का पहला जो क्वेश्चन है उस पर बात हम यहाँ करते हैं, ठीक है। यहाँ पर पहला क्वेश्चन जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है, खेजड़ी एक छायादार वृक्ष है जिसकी छाया में बच्चे खेलना पसंद करते हैं, किस भौगोलिक प्रदेश में पाया जाता है। मतलब कि जो खेजड़ी है वो एक छायादार वृक्ष है, ठीक है, जिसकी छाया में बच्चे खेलते हैं और खेलना पसंद करते हैं, ठीक है, किस भौगोलिक क्षेत्र में पाया जाता है। खेजड़ी का जो वृक्ष है वह किस भौगोलिक क्षेत्र में पाया जाता है, ये हमसे पूछा गया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हम ऑप्शंस पर बात करते हैं, क्या मैदानी क्षेत्र में पाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी मरुस्थलीय भौगोलिक क्षेत्र में पाया जाता है, पर्वतीय भौगोलिक क्षेत्र में पाया जाता है, या इनमें से कोई नहीं। तो ये जो खेजड़ी का वृक्ष है ना, ये राजस्थान वाले एरिया में पाया जाता है, मतलब कि जो मरुस्थल वाला जो एरिया है वहाँ पर ये पाया जाता है, ठीक है। खेजड़ी का वृक्ष कौन से भौगोलिक क्षेत्र में पाया जाता है, मरुस्थल वाले भौगोलिक क्षेत्र में ये पाया जाता है, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और साथ ही साथ बात कर लेते हैं हम कि जो राजस-, राजस्थान का कल्प वृक्ष, ठीक है, सॉरी मरु प्रदेश का कल्प वृक्ष, ठीक है, मरु प्रदेश का कल्प वृक्ष किसे कहा गया है? तो खेजड़ी वृक्ष को, ठीक है, मरु प्रदेश का कल्प वृक्ष, ठीक है, मरु प्रदेश का कल्प वृक्ष किसे कहा गया है? खेजड़ी के वृक्ष को कहा गया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये है हमारा ऑप्शन नंबर बी, मरुस्थलीय भौगोलिक क्षेत्र में पाया जाता है खेजड़ी का वृक्ष, जो क्या होता है, छायादार होता है, ठीक है, और इसे मरु प्रदेश का कल्प वृक्ष भी कहते हैं, ठीक है। और ये जो है खेजड़ी का वृक्ष, ये राजस्थान का राज्य वृक्ष भी है, ठीक है, इसे उन्नीस सौ तिरासी में राजस्थान का राज्य वृक्ष भी घोषित किया गया है, ठीक है। कौन से राज्य का? राजस्थान का इसे राज्य वृक्ष भी घोषित किया गया है, ठीक है, उन्नीस सौ तिरासी में। तो फ्रेंड यहाँ पर आप ये दो चीज़ें याद रख लीजिए कि जो मरु प्रदेश का कल्प वृक्ष है वो क्या है, खेजड़ी का वृक्ष, और यह राजस्थान का क्या है, राज्य वृक्ष भी है, ठीक है, और ये मरुस्थलीय भौगोलिक क्षेत्र में पाया जाता है, ठीक है फ्रेंड। बढ़ते हम हमारे अगले प्रश्न की ओर, ठीक है। यहाँ पर हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, जिसमें दिया हुआ है रेगिस्तानी ओक एक पेड़ का नाम है, ठीक है, जिसकी जड़ें उस गहराई तक जमीन के भीतर जाती है जब तक कि पानी ना पहुंच जाए, ठीक है। रेगिस्तानी ओक एक पेड़ का नाम है जिसकी जड़ें उस गहराई तक जमीन के भीतर जाती है जब तक कि पानी तक ना पहुंच जाए। इस पेड़ की जड़ों की गहराई इस पेड़ की ऊंचाई की लगभग तीस गुना होती है। यह पेड़ कहाँ पाया जाता है? यह पेड़ कहाँ पाया जाता है? देखिए फ्रेंड, जो क्वेश्चंस आते हैं ना, वो थोड़े क्वेश्चन जो होते हैं मतलब थोड़े डिस्क्रिप्टिव भी आते हैं और थोड़े घुमाने वाले भी क्वेश्चन आते हैं, इतना ज़्यादा टफ नहीं है, पर क्या होता है कि बड़े क्वेश्चंस को हमें थोड़े ध्यान से पढ़ना पड़ता है, ठीक है। तो रेगिस्तानी ओक क्या है? एक पेड़ का नाम है जिसकी जड़ें जो होती है गहराई तक जाती है, ठीक है, मतलब जमीन के भीतर तक जाती है और जब तक जाती है अंदर तब तक उसे पानी ना मिल जाए, पानी तक वो ना पहुंच जाए, ठीक है। और इस पेड़ की जो जड़ है वो उस पेड़ की ऊंचाई से, ठीक है, तीस गुना होती है, ठीक है, कितनी होती है? तीस गुना होती है, मतलब बहुत ही ज़्यादा गहरी उसकी जड़ें होती होंगी, ठीक है। यह पेड़ कहाँ पाया जाता है, ठीक है। क्या यह पेड़, क्या यह पेड़ राजस्थान में पाया जाता है, अबू धाबी में पाया जाता है, ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है या रूस में पाया जाता है, ठीक है। तो ये जो पेड़ है ना, ओक का पेड़, रेगिस्तानी ओक का पेड़ है, ये पाया जाता है ऑस्ट्रेलिया में, मतलब ये भी थोड़ा रेगिस्तानी वाले एरिया में पाया जाता है ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जो रेगिस्तानी ओक है, ओक का जो पेड़ है वो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। और जो ऑस्ट्रेलिया के आदिवासी जो है ना, ऑस्ट्रेलिया के आदिवासी जनजाति के जो लोग हैं, मतलब वहाँ पर जो लोग रहते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, इस पेड़ में, इस पेड़ के तने से पानी निकालते हैं। इस पेड़ के तने से पानी निकालते हैं, एक पतला सा पाइप यूज़ करते हैं और इस पेड़ के तने से क्या करते हैं, पानी निकालते हैं, ठीक है। वहाँ पर थोड़ा पानी कम होता है और इस पेड़ की जो जड़ें हैं ना, वो इतनी ज़्यादा गहराई तक जाती है कि जब तक इसे पानी ना मिल जाए, ठीक है। और इस पेड़ के तने में वो पानी भर जाता है और फिर जो वहाँ के आदिवासी जनजाति के लोग हैं या जो भी वहाँ पे जो रहते हैं, वो क्या करते हैं, उस तने में एक पतले पाइप के थ्रू तने से क्या करते हैं, पानी निकालते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं हम हमारे अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर तीन, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है। अब देखिए मैच the column जैसा कुछ दिया हुआ है यहाँ पर, हमें बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। शाक, शाक, मेथी, झाड़ी, गुलाब, वृक्ष, कीकर, लता, धनिया, ठीक है। तो शाक मतलब जो छोटे छोटे तने वाले होते हैं, कोमल तने वाले जो होते हैं वो होते हैं श्रब्स जिन्हें कहते हैं, ठीक है, श्रब्स नहीं हर्ब्स कहते हैं, ठीक है। तो ये शाक जो होते हैं वो बहुत छोटे छोटे तने वाले होते हैं, ठीक है, कोमल तने होते हैं उनके। तो जो शाक है मेथी, ये तो सही है क्योंकि मेथी उतना बड़ा नहीं होता है, ठीक है, तो ये सही है, ठीक है, ये सुमेलित है। झाड़ी, गुलाब एक झाड़ी है, ठीक है, ये भी सही है। कीकर का वृक्ष पाया जाता है, ये भी सही है, परंतु धनिया जो है वो लता नहीं है। लता मतलब जो बेलाएं जो होती है, ठीक है, मतलब जिनके जो तने होते हैं वो बहुत ही कोमल होते हैं और ये अपने क्या करती है, ये जो लताएं होती है ये अपने सहारे पर नहीं रहती, कोई ना कोई आधार से ये क्या करती है, ऐसे बढ़ती है, ठीक है। तो धनिया क्या है, लता नहीं है, ठीक है। धनिया क्या है, धनिया एक शाक है, एक प्रकार का क्या है, धनिया शाक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, हमारा आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये सुमेलित नहीं है। धनिया एक शाक है, लता नहीं है, ठीक है फ्रेंड। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता बरगद के बरगद के पेड़ की जड़ों की नहीं है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता बरगद के पेड़ की जड़ों की नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पढ़ते हैं हम, चार प्रकार की विशेषताएं दी हुई है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए, जड़ें शाखाओं से नीचे लटकती है। जी हाँ, जो बरगद का पेड़ होता है, ठीक है, काफ़ी घना होता है, थोड़ा यहाँ इमेजिंग कर लेते हैं अपन, ठीक है। जो जड़ें होती है वो शाखाएं से नीचे लटकती है, ठीक है, शाखाएं से नीचे लटकती है, तो ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, राइट हो जाएगा। इसमें जमीन के भीतर जड़ें होती है, ठीक है, हाँ जमीन के भीतर भी क्या होती है, जड़ें होती है, ठीक है, जमीन के भीतर भी क्या होती है, इसमें जड़ें होती है। और जड़ें भोजन का भंडारण करती है, जड़ें भोजन का भंडारण करती है और जड़ें खंभों की तरह पेड़ को सहायता प्रदान करती है, ठीक है फ्रेंड। जो यहाँ पर होती है, मतलब यहाँ पर कौन सी विशेषता नहीं है ये पूछा है हमको, तो जड़ें पहली वाली विशेषता भी है, जमीन के भीतर भी इसकी जड़ें पाई जाती है और जड़ें खंभों की तरह पेड़ को सहारा भी देती है। तो जड़ें जो होती है वो भोजन का भंडारण नहीं करती है यहाँ पर, ठीक है। इसकी जो जड़ें होती है वो स्तंभ मूल होती है, ठीक है, वो भोजन का भंडारण करने वाली जड़ें नहीं होती है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा हमारा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं हम हमारे अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर पांचवा, ठीक है। पढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न को, पांचवे को, ठीक है। घटपर्णी पौधा निपेंथिस, ठीक है, नेपेंथिस जिसे कहते हैं, नेपेंथिस, ठीक है। घटपर्णी पौधा नेपेंथिस, जो उसके बारे में कुछ विशेषता दी हुई है वो क्या करता है, ठीक है। घटपर्णी पौधे के मुंह पर छोटी-छोटी कंटियां पाई जाती है, मतलब छोटे-छोटे कांटे जैसी संरचना होती है, ठीक है। भारत में नहीं पाया जाता है, option number B. Option number C, मेंढक कीटों और चूहों को चालाकी से फंसाकर खा जाता है, कीटों को आकर्षित करने के लिए उच्च तारत्व की ध्वनियां निकालता है, ठीक है फ्रेंड्स। सभी ऑप्शन हमने पढ़ लिए हैं। ऑप्शन नंबर ए में कहा है कि भाई इसके मुंह पर छोटे-छोटे कांटे जैसी संरचना होती है। ऑप्शन नंबर बी में कहा है कि भारत में नहीं पाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी में कहा है कि मेंढक कीटे और कीटों और चूहों को चालाकी से फंसाकर खा जाता है। और ऑप्शन नंबर डी में कहा गया है कि कीटों को आकर्षित करने के लिए उच्च तारत्व की ध्वनियां निकालता है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो घटपर्णी का पौधा है, नेफेंथिस का जो पौधा है, वो क्या करता है, जो कीट होते हैं, ठीक है, छोटे-छोटे जो कीट होते हैं उनको क्या करता है, वो चालाकी से फंसाकर खा लेता है, ठीक है। तो ये जो घटपर्णी का पौधा होता है, नेफेंथिस का पौधा होता है, ऐसी जगह पर पाया जाता है जहाँ नाइट्रोजन कम मात्रा में पाई जाती है, ठीक है, ऐसी जगह पर पाया जाता है, मतलब नम भूमि में ये पाया जाता है, नम भूमि में ये पाया जाता है। और वहाँ पर क्या होता है कि नाइट्रोजन की जो मात्रा होती है वो क्या होती है, काफ़ी कम होती है। तो ये अपने, अपने शरीर में नाइट्रोजन की मात्रा की पूर्ति करने के लिए क्या करता है, वो जीवों को खाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर, ठीक है। हमारा अगला जो प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर छः, छः, ठीक है।
नागफनी में प्रकाश संश्लेषण होता है, ठीक है। नागफनी में प्रकाश संश्लेषण कहाँ होता है ये हमें बताना है, क्योंकि नॉर्मल जो पौधे होते हैं उनका प्रकाश संश्लेषण कहाँ होता है, उनका प्रकाश संश्लेषण होता है उनकी पत्तियों में, ठीक है। परंतु जो नागफनी है, उन नागफनी है उसका प्रकाश संश्लेषण जो होता है उसकी पत्तियां ऐसी नॉर्मल पत्तियों की तरह नहीं होती है, ठीक है। उसकी पत्तियां कैसी होती है, कांटों की तरह होती है, ठीक है। तो इसकी पत्तियों में तो प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा, तो फिर कहाँ होगा, ठीक है, पत्तियों में तो नहीं होगा, ठीक है, कांटों में भी प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा, ठीक है। तो इसका जो प्रकाश संश्लेषण होता है वो कहाँ होता है, तने में होता है, ठीक है। इसका जो प्रकाश संश्लेषण होता है वो होता है तने में। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर सातवां, ठीक है, प्रश्न नंबर सातवां हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सातवां, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लौंग व केसर फूल से प्राप्त होते हैं, ठीक है, मतलब यहाँ पर हमें बताना है कि कौन-कौन से कथन सही है, ठीक है। लौंग व केसर फूलों से प्राप्त होते हैं। केला, कद्दू व तोरई जैसे कुछ फूलों को खाया जाता है। फूलों की घाटी उत्तराखंड में अवस्थित है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो लौंग और केसर जो होते हैं वो फूलों से मिलते हैं और फूलों की घाटी कहाँ पर है, उत्तराखंड में है, ठीक है। मतलब कि हमारा ऑप्शन नंबर क्या है, बी क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। केला, कद्दू और तोरई, ठीक है। केला तो एक फूल का प्रकार है, परंतु तोरई और कद्दू फल की तरह होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ए और थ्री जो है वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न जो है वो है प्रश्न नंबर आठवां, ठीक है। थोड़ा सा इसे ओके सेट कर लेते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो आठवें नंबर में दिया हुआ है मरुस्थलीय पौधों की जड़ जड़ें तथा तने मांसल होते हैं। हाँ, मरुस्थलीय पौधों की जड़ें जो होती है और तने जो होती है वो मोटी तथा मांस मोटे तथा मांसल होते हैं। इसका प्रमुख कारण हमें बताना है, ठीक है। जो मरुस्थलीय पौधे होते हैं उनकी जड़ें तथा तने कैसे होते हैं, मांसल होते हैं, इसका प्रमुख कारण हमको बताना है, ठीक है। तो मरुस्थलीय पौधों की यह विशेषता होती है, मतलब क्या सभी मरुस्थलीय पौधों की जड़ें मोटी तथा जड़ें तथा जड़ें और तने क्या होते हैं, मांसल होते हैं, सभी की विशेषता होती है ये। ऑप्शन नंबर बी, मरुस्थलीय पौधे विशाल होते हैं अतः उन्हें सहारा प्रदान करने के लिए जड़ें तथा तने मांसल युक्त होते हैं। क्या मरुस्थलीय पौधे विशाल होते हैं अतः उन्हें सहारा प्रदान करने के लिए जड़ें तथा तने मांसल युक्त होते हैं, ठीक है। यह खाद्य पदार्थों का संग्रहण करने के कारण मांसलदार होती है। कौन? इनकी जड़ें, ठीक है, जड़ तथा तने। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं जो आंसर है उसकी, ठीक है। मरुस्थलीय पौधे की विशेषता मतलब सभी की नहीं होती है ये, ठीक है। मरुस्थलीय पौधे विशाल भी नहीं होते, छोटे-छोटे से भी पाए जाते हैं वहाँ पर, ठीक है। तो खाद्य पदार्थों का संग्रहण करने के लिए इनके जो तने होते हैं वो क्या होते हैं, मांसल होते हैं, ठीक है। मतलब तने और जो जड़ें होती है ना वो कैसी होती है, मोटी तथा मांसल होती है, ठीक है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर नाइन, ठीक है। प्रश्न नंबर नाइन, प्याज आलू अदरक, ठीक है, प्याज आलू और अदरक, ठीक है। तो हमें बताना है कि क्या प्याज आलू और अदरक ऑप्शन नंबर ए जड़ है, ऑप्शन नंबर बी तना है, अपस्थानिक जड़ है या शल्क पत्र है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर प्याज आलू और अदरक क्या है, एक प्रकार के तने हैं, तने हैं, ठीक है। प्याज भी क्या है, एक प्रकार का तना है, ठीक है। आलू भी क्या है, एक प्रकार का तना है और अदरक भी क्या है, एक प्रकार का तना है। परंतु हम अगर इसे नॉर्मल मतलब अगर ऐसा सोचते हैं कि हर जमीन के अंदर रहने वाली हर चीज़, पेड़ की जो हर चीज़ होती है वो जड़ें होती है, नहीं, परंतु आलू प्याज आलू और अदरक क्या है, ये एक प्रकार के तने है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर दसवां, ठीक है, ओके। तो प्रश्न नंबर दसवें में जो दिया हुआ है उसको थोड़ा सा रीड कर लेते हैं हम, ठीक है। यस, इसका निर्माण अंडाशय में होता है, मतलब कोई चीज़ ऐसी है जिसका निर्माण अंडाशय में होता है, ओवरी में होता है, इसके अंदर बीज पाए जाते हैं, इसके अंदर बीज पाए जाते हैं और यह परागण की क्रिया के परिणाम स्वरूप बनता है, ठीक है। मतलब परागण की जो क्रिया होती है कि एक पौधे का परागकण दूसरे पौधे पर जाता है और वहाँ पर परागण की क्रिया होती है, तो परागण की क्रिया के फलस्वरूप उस वस्तु का क्या होता है, निर्माण होता है, अंडाशय में होता है और इसके अंदर बीज होते हैं। मतलब क्लू दिया हुआ है एक टाइप का हमको, और हमको बताना है कि क्या वह ऑप्शन नंबर ए फल है, ऑप्शन नंबर बी फूल है, ऑप्शन नंबर सी बीज है या ऑप्शन नंबर डी जो है वो बीजांड है, ठीक है फ्रेंड। ऑप्शन नंबर डी जो दिया हुआ है वो बीजांड है, ठीक है। तो जैसा कि हमको पता है कि जो ओवरी में मतलब अंडाशय में किसका निर्माण होता है, अंडाशय में फल का निर्माण होता है, फल के ही अंदर क्या होते हैं, बीज होते हैं, और ये जो प्रक्रिया होती है होती है परागण की प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या आ जाएगा, हमारा यहाँ पर आंसर आ जाएगा फल, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। बढ़ते हैं हम हमारे अगले प्रश्न की ओर।
हमारा जो अगला प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर ग्यारहवा, विसर्पी लता से संबंधित है, ठीक है, विसर्पी लता से संबंधित है। तो यहाँ पर ऑप्शन की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि लता क्या होती है। लता जो होती है बेलाओ, बेलाओ को कहते हैं। जैसे नॉर्मल जो बेलाएं आपने ऐसी देखी होगी वो क्या कहलाती है, लताएं कहलाती है, ठीक है। और लता होती है दो प्रकार की, सर्पी लता और विसर्पी लता, ठीक है, सर्पी लता और विसर्पी लता, ठीक है। तो सर्पी लता जो होती है वो कौन सी लताएं होती है जो सिर्फ और सिर्फ ज़मीन पर ऐसे चलती है, ठीक है, मतलब ज़मीन पर ही क्या करती है वो अपना ग्रो करती है, अपनी वृद्धि कहाँ पर करती है, वो सरफेस पर ही करती है, ठीक है। और जब विसर्पी लताएं होती हैं वो क्या होती है, वो होती है मतलब ऐसे इस टाइप की क्या करती है वो ऊपर चलती है, ठीक है। वो कैसे चलती है ऊपर, मतलब किसी सहारे के आधार पर वो क्या करती है ऊपर चलती है, ठीक है। अगर कोई सहारा मिल जाता है तो वो इस तरीके से चलती है, उसे मतलब उस सहारे को पकड़ करके, ठीक है। तो ये हो गई अपने विसर्पी लता। तो हमको क्या पूछा गया है, विसर्पी लता से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पर हम अगर बात करते हैं ऑप्शन की, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है खीरा, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है खरबूजा, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है पुदीना और ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है यह सभी, ठीक है। तो ये जो है विसर्पी लता का उदाहरण हमसे पूछा गया है, तो यहाँ पर है खरबूजा, ठीक है, क्योंकि पुदीना तो एक शाक है, मतलब वो लता नहीं है, ठीक है। खीरा, खीरा जो होता है वो ऐसा नीचे ही फैलता है, ठीक है। खरबूजा जो होता है उसे क्या करते हैं, थोड़ा सहारा देते हैं और थोड़ा सा ऐसा उठाते हैं उसे, ठीक है। तो यहाँ विसर्पी लता यहाँ पर खरबूजे से संबंधित हो जाएंगी, ठीक है फ्रेंड। तो बढ़ते हैं हम हमारे अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर बारहवां, ठीक है। चमेली का तेल उसके खालिस्तान से निकाला जाता है, ठीक है। चमेली का जो तेल होता है उसके खालिस्तान से निकाला जाता है। ऑप्शन नंबर ए फल से निकाला जाता है, ऑप्शन नंबर बी फूल से निकाला जाता है, ऑप्शन नंबर सी बीज से निकाला जाता है, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो जो चमेली का तेल होता है ना, चमेली के फूल से निकाला जाता है, ठीक है। चमेली का तेल होता है वो चमेली के फूल से निकाला जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर होता है हमारा प्रश्न नंबर ट्वेल्व जो है वो कंप्लीट होता है, ओके। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर तेरहवां, ठीक है, थर्टीन। पौधों के सूक्ष्म पोषक तत्व है, ठीक है, पौधों के सूक्ष्म पोषक तत्व है, ठीक है। जो पोषक तत्व होते हैं ना वो होते हैं दो प्रकार के, ठीक है, वो होते हैं दो प्रकार के, एक सूक्ष्म पोषक तत्व और एक को कहा जाता है वृहद पोषक तत्व या मूल पोषक तत्व, ठीक है।
एक को कहा जाता है सूक्ष्म पोषक तत्व और एक को कहा जाता है वृहद पोषक तत्व, ठीक है। जो सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं ना, वो क्या होते हैं, वो के लिए ज़रूरी होते हैं, ठीक है, परंतु कम मात्रा में होते हैं। पौधों के लिए ज़रूरी तो होते हैं वो भी, और वो क्या होते हैं, कम मात्रा में होते हैं, ठीक है, कम मात्रा में होते हैं, ज़रूरी होते हैं, ठीक है, कम मात्रा में ज़रूरी होते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन पढ़ लेते हैं हम, ठीक है, जस्ता मतलब कि जेड एन जिंक, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बोरान, लोहा, ठीक है, क्या, और यहाँ ऑप्शन नंबर डी जो दिया हुआ है, यहाँ पर दिया हुआ है यह सभी, ठीक है। तो जस्ता भी पौधों के लिए सूक्ष्म मात्रिक पोषक तत्व है, ठीक है, जस्ता यानी कि जिंक भी पौधों के लिए सूक्ष्म मात्रिक पोषक तत्व है, बोरान भी है, लोहा भी है, मतलब यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा हमारा सही आंसर डी आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा हमारा सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सॉरी सी नहीं डी, ठीक है। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर फोर्टीन, ठीक है। कीटभक्षी पौधा जिस मृदा पर उगते हैं, कीटभक्षी पौधे जो होते हैं जिस मृदा पर उगते हैं उसमें कौन सा तत्व नहीं होता है, ठीक है फ्रेंड। इसके पहले भी जो एक क्वेश्चन आया था तो मैंने वहां पर आपको बताया था जो कीटभक्षी पौधे होते हैं, ठीक है, नेफेंथिस जो होते हैं और भी पौधे होते हैं कीटभक्षी, तो जो कीटभक्षी पौधे होते हैं वो किस प्रकार की मृदा पर उगते हैं, ठीक है, मतलब ऐसी कैसी, मतलब जो मृदा होती है उसमें कौन सा तत्व नहीं, कौन सा तत्व नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बात करते हैं क्या नाइट्रोजन नहीं होता, option number A, option number B carbon नहीं होता, ऑप्शन नंबर सी सल्फर या पोटेशियम, ठीक है। तो मैंने आपको इसके पहले क्वेश्चन में बताया था कि ऐसी मृदा जिसमें नाइट्रोजन नहीं पाया जाता है, ठीक है, नाइट्रोजन जो होता है वो बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। तो वहाँ पर कौन सा पौधा उगता है, वहाँ पर होता है कीटभक्षी पौधा घटपर्णी जैसे कि, ठीक है, कीटभक्षी पौधा घटपर्णी जैसे कि, और वो कीटों का भक्षण करके क्या करते हैं, नाइट्रोजन की, है ना, क्या करते हैं वो नाइट्रोजन की आपूर्ति करते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ओके, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पौधे वातावरण में ऑक्सीजन गैस की मात्रा को बढ़ाते हैं, ठीक है। मार्फिन औषधि अफीम से प्राप्त की जाती है, यह मृदा क्षरण के लिए उत्तरदायी है, ठीक है। जो पौधे हैं वो मृदा क्षरण के लिए उत्तरदायी है, ऐसा कुछ ऑप्शन दिया हुआ है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी तो डायरेक्टली रॉन्ग ही लग रहा है, ठीक है। तो पौधे जो है वो वातावरण में ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ाते हैं, ये कथन हम अपना सही है, ठीक है, क्योंकि जो पौधे होते हैं वो ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ाते हैं, ठीक है। और जो मार्फिन औषधि है वो अफीम से प्राप्त की जाती है, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर बी जो है, सॉरी ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो भी क्या है हमारा सही आंसर है। तो यहाँ पर हमारा कोड में अगर बात करते हैं तो एक और दो, ठीक है, कोड नंबर वन, ये ये वाले कथन जो है वो सही हो जाएँगे, ठीक है, एक और दो। तीसरा वाला जो कथन था वो रॉन्ग था, ठीक है फ्रेंड। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर सोलवा, ठीक है, निम्न में से कौन औषधीय युक्त पौधा नहीं है? ठीक है, निम्न में से कौन औषधीय युक्त पौधा नहीं है? ठीक है, option number A morphine, option number B चमेली, option number C quinine, option number D atropine, ठीक है, एट्रोपिन। ठीक है, जो मार्फिन है ये भी औषधीय पौधा है, ठीक है, कुनेन भी औषधीय पौधा है, ठीक है, मलेरिया के उपचार में उपयोग किया जाता है। एट्रोपिन, ठीक है, जेट्रोपा एट्रोपिन ऐसा भी कुछ एक पौधे का नेम है जो औषधीय पौधा युक्त है। परंतु चमेली जो है, चमेली का क्या बनाया जाता है, तेल बनाया जाता है, ठीक है, जास्मिन का जो होता है तेल होता है वो, ठीक है, तो ये औषधीय गुण वाला नहीं होता है, मतलब औषधीय युक्त पौधा नहीं होता है, इसका क्या बनाया जाता है, तेल बनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, बढ़ते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर सत्रह, ठीक है, वनाधिकार अधिनियम कब पारित हुआ था? ठीक है, थोड़ा ये याद रखिएगा, वनाधिकार अधिनियम कब पारित हुआ था? तो वनाधिकार अधिनियम पारित हुआ था, सभी ऑप्शन को रीड कर लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए वर्ष 2001 में, वर्ष 2005 में, वर्ष 2006 में, वर्ष 2010 में। तो जो वनाधिकार अधिनियम पारित हुआ था वो हुआ था वर्ष 2006 में, ठीक है, वर्ष 2006 में वनाधिकार अधिनियम पारित हुआ था, ठीक है, और ये 31 दिसंबर, ठीक है, 31 दिसंबर सन 2007 को क्या हुआ था, वनाधिकार नियम लागू हुआ था, पारित हुआ था 2006 में और लागू हुआ था 2007 में, ठीक है, 31 दिसंबर 2007 में। तो थोड़ा इसे याद रखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है, वनाधिकार अधिनियम 2006 में लागू, वो पारित हुआ था और लागू हुआ था 2007 में, 31 दिसंबर 2007 को, ठीक है। अब वनाधिकार अधिनियम थोड़ा सा समझ लेते हैं, वनाधिकार अधिनियम क्या होता है, जो वनों में रहने वाली जनजाति है, ठीक है, वनों में रहने वाली जो जनजातियां जो रहती है, अब वो क्या करती है, जो जनजातियां वो बचपन से वही निवास करते हैं, उनके भोजन का, आवास का, सब कुछ का सहारा क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ वन। वनों पर वो क्या रहते हैं, पूरी तरीके से निर्भर रहते हैं, ठीक है, वनों पर क्या कर रहते हैं, वो पूरी तरीके से निर्भर रहते हैं। तो क्या हुआ था कि सरकार ने एक अधिनियम बनाया था जिसे कहते हैं वनाधिकार अधिनियम। इस नियम के अनुसार जो वनों पर अधिकार बताया गया था वो जनजातियों का बताया गया था, मतलब वनों पर रहने वाले वनों में रहने वाली जनजातियों का बताया गया था। तो यही है वनाधिकार अधिनियम जो पारित हुआ था 2006 में और लागू हुआ था 2007 में। ठीक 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 है फ्रेंड्स 31 दिसंबर 2007 में ये लागू हुआ था। बढ़ते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है वन नीति 2018 का आधार क्या था? ठीक है, वन नीति 2018 का आधार क्या था? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए समावेशी वन प्रबंधन, ऑप्शन नंबर बी सतत वन प्रबंधन, ऑप्शन नंबर सी विकासशील वन प्रबंधन, ऑप्शन नंबर डी स्थायी वन प्रबंधन। ठीक है, तो वन नीति 2018 का जो आधार था वो था समावेशी वन प्रबंधन, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर आएगा। ठीक है, थोड़ा सा इसे हम और भी पढ़ लेते हैं। जो वन नीति 2018 थी उसका आधार ये था कि मतलब जो इसके पहले वन नीतियाँ आई थी, ठीक है, इसके पहले जो वन नीतियाँ आई थी, जो एक वन नीति आई थी उन्नीस सौ बावन में, ठीक है, एक वन नीति आई थी उन्नीस सौ अट्ठासी में, ठीक है, तो इन वन नीतियों में जो भी कमी रह गई थी, इन वन नीतियों में जो भी कमी रह गई थी, उन कमियों का समावेशन करने के लिए वन नीति 2018 को लाया गया था। ठीक है, तो इसलिए इसका जो आधार है वो समावेशी वन प्रबंधन है। वन नीति 2018 का आधार समावेशी वन प्रबंधन है। ठीक है फ्रेंड, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा हमारा। बढ़ते हमारे अगले प्रश्न की ओर। ठीक है, हमारा जो अगला प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर 19, सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है? ठीक है, सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है? ठीक है, तो यहाँ चार राज्यों के नाम दिए हुए हैं। Option number A Arunachal Pradesh, option number B Madhya Pradesh, option number C Chhattisgarh, option number D Jharkhand. ठीक है, झारखंड। तो ये है मध्य प्रदेश। ठीक है, सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला राज्य क्या है? मध्य प्रदेश। ठीक है, मध्य प्रदेश के पच्चीस दशमलव चौदह प्रतिशत क्षेत्रफल पर क्या पाया जाता है? वन पाया जाता है। ठीक है, इन चारों राज्यों में से मध्य प्रदेश सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला राज्य है। ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है इस सेशन का लास्ट प्रश्न रहेगा, प्रश्न नंबर 20, भारत में वनाच्छादित क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हुई है? ठीक है, भारत में वनाच्छादित क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हुई है? तो तीन हजार नौ सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर, चार हजार अड़सठ वर्ग किलोमीटर या तीन हजार छः वर्ग किलोमीटर या पाँच हजार अठारह वर्ग किलोमीटर। तो जो भारत का वनाच्छादित क्षेत्रफल है उसमें तीन हज़ार नौ सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर की क्या हुई है? वृद्धि हुई है। ठीक है, वनाच्छादित जो क्षेत्रफल है उसमें तीन हज़ार नौ सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर की क्या हुई है? वृद्धि हुई है। तो फ्रेंड्स, ये रहा हमारा आज का जो लास्ट क्वेश्चन था वो। और आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है। सारे जो वीडियोस हैं आप लोगों के सिलेबस के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर अपलोड हो रहे हैं, सारे के सारे वीडियोस आप अटेंड कीजिए। इन वीडियोस के थ्रू आपका जो सिलेबस है वो काफ़ी कुछ कवर हो जाएगा फ्रेंड, मीन्स 80% तो हम कोशिश यही करेंगे कि आप लोगों का सिलेबस इनके थ्रू कंप्लीट हो जाए। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और thank you so much.